प्लिस ने युवक की चाकु गोद कर हत्या की अलिगर्ट में पड़ोसी की सराफ पीकर घंगा मत करने पद दबंगों ने युवक को चाकु से गोद कर हत्या कर दी इमरे तक युवक रक्षाबंदर में बैंस से राकी बनवाने आया था और काम के लिए वापिस जार पंडरा चंद कंदमों की दूरी की बताई जा रही है और इसी के साती सात आरूपियों ने अंचाम दिया है बादात के बाद आरूपी फरार हैं पुलिस ने घायल को ततकाल अस्पताल इलाज के लिए भेजा लेकिन घायल अनुसकी मौत हो गई थी वही पुलिस आगे की कारवाई में भी जुट गई हैं अनुसकी क्या मामला है कि सुवह दुनों आपस में पड़ोसियों में जगड़ा हुआ है मेरे माई के मैं लड़कों बुलवा लेता है तू मत जा का ठीक है जी जी मैं अपने भाई को लेका आधी रास्ते पैं पहूंची हूँ उसके बाद मैं पता चली यहां वेजे थाने पैसे कई निवा दिन यहां कर रही है छोटा गाई जो नम्मर वाले हो अब मेरो कर नहों कहने थाने पर पोच्ते ना पुलिस की साजे से मेर भजा को थाने से फली तरह आर्टस लड़ के लगा कर दो पुलिसुआ पुर्णी विल्यस चल लएए बस रहा है नाली के ऊपर शिर्फ नाली के ऊपर चली है शुरू नम्म नाली से हुआ है मेरा बाई पंजाब रहते हैं जो खतम हुआ है वो भी जिसके चोटाई है वो भी अज़की है साड़े नो बजे की घड़ना है पत्रा हुआ है मैं तो एक लंबा सा पुलिस वाला है लगातार उसके घर में जा रहा है हमारे पास मजूद हमारे के थाना सासनी गेट के पला चौकी का मामला है यह दोनों आपस में पडोशी है तथा एक ही वाग को बिलॉंग करते हैं दोनों का घर आमने सामने हैं इनमें सुबह आपस में वादविवाद हुआ और इसी में एक पच थाने आ गया और एक लड़ का इनको अकेला मिल गया दूसरे पच्छे को तो जिसमें उसने चाकों से उस पर वार कर दिये और जिसको पुलिस द्वारा तदकाल अस्पताल ले गया जहां पर दौरान इलाज उसकी मिरती हो गई इस संबंद में एक आरोपी को गिरफतार कर लिया गया तथा तहरीर प्र फिर भी इस पे भी हम लोग जांच कर आवर्शी बुदिक कर रहे हैं अलिगर से कुल्देप शर्मा की रिपोर्ट